कश्ती डूप कर निकल सकती है शामा बुछ कर भी जल सकती है मायूश ना हो इरादे ना बदल किस्मत किसी भी वक्त बदल सकती है कर देकल लॉफिन बदल हो है तो आप प्लेश्य सो से टेली डाउनलोड कर लिजा इसके लाव हुआ मैं अंक पदाकर करके चेंडे में बना बेलकुल फिरी में देख सकते हैं और दोस्तों चैनल पर पहले बार विजित के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें साथ में जो बराबर बेल आइकन उसको जरूर अन कर लें ताकि आपको इसी तरह की डेली मॉनिंग में पांच बजे करेंट हैस्की वीडियो मिलती र आपको उता देख 28 ग्लोबल हंगर इंडेक्स आपको उता देख दुनिया भर में भूंक और कुपोशन कस्तर 2000 में 29.2 से नीचे 29.9 के मान पर जो तो गंभीर स्रणी में आता है और सुचकांग के अनुसार भारत 119 देशों में 130 अस्थान पर ठीक 103 आपको उता देख ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट वैस्ट्रिक गहर सरकारी संगतनों कंसर्ण वर्ल्ड वाइड जो कि आर्लैंड की है और वेल्थ वेल्थर फिल्फ है जो कि जर्मनी की है द्वारा इसको सभी तुरूप से इन दोनों दार तैयार किया गया ठीक है ग्लोबल हंगर में शामिल देशों में आपको बता देख कमजोर आवादी का हिस्टा 2015 और 17 में 12.3 परसेंट था जो की दोहार 1999 और 2001 की बीच की बात करें 17.6 परसेंट था तो यहां पर आपको याद रखना है ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो अठारा है भारत को इसमें स्थान मिला है एक सो तीनवा स्थान 103 इसके लावा यहां पर इंडेक्स की बात हो रही तो आपको इंडेक्स एलेटेड काफी सारे में और बता देता हूं जो अभी रिसेंडली बताये गए हैं सूचकांग बहुत इ याद रखिएगा इसमें भारत का 130 स्थान है बहुत इंपोर्डेंट है आपके एक्जाम जरूरू पूचायागा इसमें फर्स्ट नंबर पर है नार्वे ठीक मानोविकास सूचकांग में पहले नंबर पर है नार्वे और भारत का स्थान एक सो तीसवां दूसरा बात करें स artificial नंपर है यहाँ इसको भारत कस्तान है तीसवां और इसमें फर्स नंमरपर है जापान वह जूफ समावेशी विकास सूचकांग 28 में भारत कस्थान 62 स्थान और प्रताम स्थान पर है नार्वे परताम स्थान पर ऐस्विधरलेंद ऻ्भारत कस्थान इसमों конतर्ष सभर ठीक है 42 और इसमें फस्ट नमर्पर है नार्वे फस्ट नमर्पर है नार्वे वैस्टिक बहुत्धिक संपदा सुचकांग 28 में भारत कस्थान नियाद होगा नियाद होगा दिली रिवीजन करें अपने माध्याज़ आप ट्रिक बना के याद कर लीजिए ठीक है और नेक्स्ट बात करें वैस्टिक प्रसंता सुचकांग में हैपी इंडेक्स में तो इसमें है भारत कस्थान 133 फर्स नमर पर है फिन्लैंड ठीक है फर्स नमर पर सबसे खुशाल प्रसंता देश फिन्लैंड है आर नाथिक तो इंडेक्स में और मानोवीकास सुचकांग में ठीक है और बात करें गलोवाल लेविविलिटी सुचकांग दो अठारह में इसमें भारत कस्थान एक्सो बार्मा फर्स नमर पर है विये नगया एक बहुत इम्पोड़ेंट है विश्व प्रेस सुचकांग में भ भारत कस्थान 57 57 ठीक फर्ट नमर पर है स्विट्जर लेंड ठीक है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में वैस्विक शानती सुचकांग में बात करें तो इसमें यहां पर मैं आपको कुछ most important एक बार revise कर देता हूं जो बहुत महत्पूर्ण है आप उसमें red mark कर लिजेगा मानोव विकास सूचकांग में भारत कस्थान में 131 वैश्युख शांती सूचकांग में भारत कस्थानboatboatboatboat लिजेगा गया है जो मैं इतने अभी repeat किया हूं यह most important है यह जरूर पुछे आगे बागी सब भी important लेकिन की पूछे आने की cherry आने ठीक है तो आप अपने नोट में नोट करके इसको रिवीजन जरूर करिएगा ठीक है और ट्रिक बना लीजे अपने अकॉडिंग तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स.18 भी जारी कि उसे भारत कस्थान एक सो तीन है ओन जीरो थ्री इसको इंक्लूड कर लीजे चलिए अगले कोशन मानवा धिकार परिशात के लिए चुना गया है भारत को एक जनवे दोहरणी से तीन वर्स के अब्धी के लिए एसिया प्रसान सेड़ी में 188 बोट प्राप्त हुए हैं अधिक्तम बोटों के साथ भारत की जीत अंतराश्टी कमिटी में देश की स्थिती को दरसाते आपको प्राप्त हुए हैं ठीक है और आपको बता दे कि भारत को 2011 14 और 2014 17 के लिए पहले जिनेवा इसीद मानवा धिकार परिश्यद के लिए चुना गया था सयवक्तुराष्ट राजदूत सयद सयद जो अकवरुद्दीन है भारत के स्थाई परतिनी थी ठीक है यहां पर बात कर सयद राष्ट मानवा धिकार परिश्यद यानि UNHRC UNHRC इसका फुल फॉर्म क्या है United Nation Human Rights Council थोड़ा सा बता देते दो इसके वारे में सयद राष्ट मानवा धिकार परिश्यद गठन सयद राष्ट महसाबाद वारा 2006 में मानवा धिकार के मुद्दों से निपढ़ने के लिए किया गया था इसमें 47 निर्वाची सदस्त होते हैं नियाज संगत भावलिक विवितरण के अधार पर परिसत जो सीटों पांच शेतरी समों बाटा गया है जो इस प्रकार है इसमें अफ्रीकन देश में तेरा सीट है एसिया प्रसांद के देश में इसमें 13 है और पूर्वी परिसत के लिए चुना गया है इंडिया को ठीका ऑप्सन भी करेक्ट है दोस्तों यहां पर बात करें जापान की तो जापान से लेटेट कुछ फैक्ट बता जेते जो आपके एक्जामें पूछा था जापान का प्राची नाम था निपन जापान की राजधानी टोक्यो जा हुकाइडो हुंसो सीकोको तथा कुशू जापान को सुर्योद्यक देश भी कहते हैं जापान के पिया में सिंजो आवे इसिया का सरवाधिक जल्यान बनाने वाला देश जापान ही को यह जापान से लेटेट आपको फैक्ट याद रखने वहीं बात करेंगर पाकिस्तान की तो पाकिस्तान के दोस्तों राज़धानी है इसलामाबाद करिंसे हां पिये करांची और करंसी पाकिस्तानी रूपया आवी हाली में पाकिस्तान के राश्टपती निर्वाची थो यह नहीं आर shoots priority भाल्यान ठीक हो ए पॉइंट से बहुत इंपोड़े इसको आप नोट जरूर करिएगा ठीक है चलिए अगले को शंग तरफ बढ़ते हैं हाली मन पूर्णा देवी की निधन हो गया है वह एक संगीतकार थी ठीक अलावद दिन खान के पुत्री ठीक अलावद दिन खान की पुत्री थी उनका विवा महान सितारवादक कलाकार स्रविसंकार से हुआ था तो हाली मन पूर्णा देवी की निधनों के किश्यत समन्दी थी संगीतकार नेक्स उचन है राष्टी मानवा दिकार आयोग के 25 वर्ष प्रयास में महात्पूर उनका निभाएगा ठीक है यहां पर बात कर दोस्तों राष्टी मानवा दिकार आयोकी तो 12 एक्टूबर 1993 को इसकी स्थाबना कि थी राष्टी मानवा दिकार आयोकी वर्तमान अध्यक्ष कोंने बहुत महात्पूर को को पूच्शन पूचा राष्टी मानवा दिकार आयोक को बरतमान जो सेक्रेटरी जनरल हैं दोस्तों वह हैं अम्भुज शर्मा ठीक है मानवा दिकारों को प्रहरी है मानवा दिकार और इसका है राष्टी मानवा दिकार को नई दिल्ली में तो यह अफेक्ट आपको यादर करने राष्टी मानव पतादे कि इस दिन का उद्देश दुनिया भर में आपदा रहित समाज का निर्माण करना उसके साथ जुड़े जोखिम के वारे में जागरुकता बढ़ाना है अंतरास्टी आपदा निवनिकरण दिवस का विशे क्या है जोखिम जागरुकता और आपदा में कमी को वैस्चिक संस्कृती का बढ़ाव देने के लिए तेरे अक्टूबर को मना जाता है ठीक है तो यह आपको फैक्ट बात करें हाँपे दुस्तों अगर आठ अक्टूबर की तो प्रतिवर्स आठ अक्टूबर को क्या मना जाता है मैंने भी बताया था आपको भारती वाई शेना दिवस मना जाता है ठीक है वो बात करें 9 अक्टूबर की विश्व डाग दिवस ठीक है इकोनॉमिक लोसेज इसका हेड़क्वाटर है शयक्त राश अंतराश्टी रणनी आपदा निवनी करण का जनेवा सुट्जया लेंड में ठीक है चलिए कोश्चन नमर सिक्स है भारती अंतरिक शौनसंतान संक्ठन इस्रों ने जम्मू काशिमीर के किस विश्विद्याले में यहाँ पर बात हो रही इस रों की इस विश्विद्याले आपको सारे फेक्ट है पता होने चुछ जिए आमें पूछे आते हैं इस रों का फूल फॉर्म क्या है इंडियान स्पेस रिसार्च ऑगनेशन इस रों का हैड़क्वाटर है बैंगलूरू करनाटका में इस रों का जी सतीस रड़ी तो डी आड़ी ओक अभी हाली में नियुकती है इसलिए आपको यादर ने जी सतीस रड़ी जबकि इस रों के हैं डाक्टर के सीवान यहापको फैक्ट याद रखना है तो इस रों ने जम्मू काश्मीर के किस इन्वर्सिटी में अंतरिक्ष प्रियोक के केंदरी जम्मू इन्वर्सिटी कोशन नमर सेवेंथ है विश्व बैंग द्वारा हाली में जारी मानो विक पूझी सुचकांग में भारतों कौन सस्थान मिला है तो मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था रिवीजन करवा रहा हूं आपको तो इसका राइड एंसर एक सो हाली लेंड़नी की गई है यह राकेट अंतराश्टी इंदरी स्टेशन के लिए रवाना हुआ था कोश्चन नमर एक सरकाने निलुखित में से किस नदी के लिए पहली बार नियुंतम मात्रा में पानी के प्रवा को अनिवार करने की घोष्णा की है करेक्ट एंसर आने माजुली में असम गावरेंड द्वारा भारती अंतर देशी जल्ब मार्ग प्राधिकरण का द्वारत सेकत रूप से एक ज्यारक रूपतर वठारा को माजुली दी पर रोल और रोल आफ यानि रोरो से वारम की गई है कोश्चन नमर टेंथ है परिया बरन भी तथा ग लीडिया गरवाल का हाली मिद्यान हो गया कोश्चन नमर 11 थे दोस्तों बोड़ा फोन दोरा हाली महिला सुरक्षा के लिए आरम की पहल का क्या नाम है राइट एंसर होगा उसका ऑप्संसी सखी ठीक है भारत में अग्रणी दूर संचार सेवा प्रदाता बोड़ा फोन ठीक है विदेश मंत्री सुष्मा सुराज ने 11 और 12 अक्टूबर को तजाकिस्तान की राज़ानी दुसामबे में सुरू हुए संगाई श्योक संक्ठन की सरकारी वैठक की सत्रवी परिशाद में भाग लिया है राइट एंसर जाग इसका ऑप्सन ने तजाकिस्तान ठीक है अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का अंसर मैंने कोशन पूचा था हाली में किसे भारत का नया सॉलिसेटर जनरल नियुक्त किया गया है राइट एंसर था इसका ऑप्सन भी तुसार महता को सभी लोगों ने राइट एंसर दिया था सभी स्टूडेन ने अब पर क्लिक करके जरूर देख लें बहुत है उसके साथ साथ मैंने बडहरें यहां पर प्ले हो रही है अभी अक्टूबर तक की नियुक्त tu s एंक्स लट फ़र वाचिंग जै हिन जै भारत